जम्मू के वैष्णो देवी मंदिर परिसर में बीती रात करीब दो बजे के बाद भगदड़ मच गई, जिसमें तेरह लोगों की जान चली गई है। कई लोग घायल बताए गए हैं, जिनका अस्पताल में इलाज जारी है। नए साल के मौके पर यहां दर्शन करने वाले श्रद्धालुओं की भारी भीड़ जुट गई और रात में अचानक किसी बात को लेकर भगदड़ मच गई। इस हादसे के बाद जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने जांच कमेटी बिठा दी है। हादसे को लेकर अब प्रशासन पर कई गंभीर सवाल खड़े हो रहे हैं। आखिर कोरोना काल में इतनी भीड़ कैसे जुट गई और भीड़ जुटी तो सुरक्षा के इंतजाम क्यों नहीं थे? सबसे बड़ा सवाल यही है। अब घटना के बाद प्रशासन मुस्तैद हुआ है और फिर कुछ घंटों बाद भीड़ को काबू किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उपराज्यपाल मनोज सिन्हा इस घटना पर लगातार नजर बनाए हुए हैं। पीएम राहत कोष और जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल की तरफ से मुआवजे का ऐलान भी किया गया है। पीएम राहत कोष से मृतकों के परिजनों के लिए दो लाख रुपए, घायलों के इलाज के लिए पचास हजार रुपए और राज्य सरकार की ओर से मृतकों के परिजनों के लिए दस दस लाख रुपए, घायलों के इलाज के लिए दो लाख रुपए मिलेंगे। तो बताया जा रहा है कि नए साल के मौके पर श्रद्धालु बारह बजे के बाद माता वैष्णो देवी के दर्शन करना चाहते थे। इस वजह से भवन के पास बड़ी संख्या में लोग इकट्ठा हो गए और नीचे से आने वाले लोग भी वहीं रुक गए। कहा तो यह भी जा रहा है कि भीड़ में कुछ युवकों की एक दूसरे से झड़प हो गई, जिसके बाद वहां भगदड़ मच गई और बारह लोग मारे गए। वहीं घटना के बाद जिला प्रशासन ने हेल्पलाइन नंबर भी जारी कर दिए हैं। तो ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, भारी संख्या में श्रद्धालु यहां पहुंचे थे मां वैष्णो के दर्शन करने के लिए, वैष्णो माता के दर्शन करने के लिए, लेकिन ऐसी भगदड़ मची कि बारह लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। फिलहाल आंकड़ा बढ़ सकता है क्योंकि कई लोग गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। जैसे ही भगदड़ मची वैसे ही हालात बेकाबू हो गए। आसपास के जो लोग वहां पर मौजूद थे उन्होंने किसी तरह से भीड़ को तितर-बितर किया है, प्रशासन ने तितर-बितर किया। लेकिन सवाल अहम है और सवाल बहुत ज्यादा है कि कोरोना काल में भी कोरोना गाइडलाइंस का पालन तो बहुत दूर की बात है, भीड़ को काबू करने के लिए वहां पर प्रशासन सही मात्रा में दिखाई नहीं दे रहा था। तो ऐसे में सवाल ये भी है कि आखिर इतनी भीड़ को परमिशन किसने दी, लोग कहाँ चढ़े हुए हैं आप देख सकते हैं। आसपास जो सुरक्षा के लिहाज से सपोर्ट के लिए जो पिलर्स बनाए गए हैं लोहे के, उन पर लोग चढ़े हुए अपनी जान बचाने के लिए। इतनी भीड़, इतनी ज्यादा संख्या, आखिर क्यों इन्हें परमिशन दी गई इतनी भारी संख्या में यहाँ पहुंचने की और यहाँ पर दर्शन करने की। कुछ लोगों का ये भी कहना है जो चश्मदीद वहां पर मौजूद थे कि कुछ वीआईपी लोग यहां पर दर्शन करना चाहते थे, जिसकी वजह से आम लोगों को रोका जा रहा था और इसी वजह से वहां पर कहासुनी हो गई। कहासुनी में इसी वजह से लोगों की जान चली गई है। तो पूरे देश में शोक की लहर है क्योंकि जैसे ही नए साल का आगाज हुआ उसके बाद सुबह उठते ही लोगों ने साल के पहले दिन ये खबर सुनी है, तो एक आस्था से जुड़ा मुद्दा भी है और ऐसे स्थल पर इतनी बड़ी दुर्घटना हो जाना वाकई आंखों में आंसू भर देता है। लेकिन सवाल ये है कि आखिर यहाँ पर इतने लोग इतनी भारी संख्या में क्या कर रहे थे, इन्हें किसने परमिशन दी और अगर दी तो फिर वहां पर सुरक्षा के इंतजाम पूरे क्यों नहीं किए गए थे। तो मां वैष्णो देवी दरबार में भगदड़ मची और बारह लोगों की जान चली गई। घटना के बाद से जिला प्रशासन ने हेल्पलाइन नंबर जारी कर दिए हैं, ग्राफिक्स के माध्यम से आपको बता रहे हैं। तो वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड ने जारी किया हेल्पलाइन नंबर, जिससे संपर्क साधा जा सकता है, जानकारी जुटाई जा सकती है। तो शून्य एक नौ नौ एक दो तीन चार आठ शून्य चार या फिर शून्य एक नौ नौ एक दो तीन चार शून्य पाँच तीन पर संपर्क कर सकते हैं। पीसीआर कटरा के हेल्पलाइन नंबर शून्य एक नौ नौ एक दो तीन दो शून्य एक शून्य या फिर नौ चार एक नौ एक चार पाँच एक आठ दो पर भी आप जानकारी ले सकते हैं। पीसीआर रियासी के हेल्पलाइन नंबर शून्य एक नौ नौ एक चार पाँच शून्य सात छः या फिर नौ छः दो दो आठ पाँच छः दो नौ पाँच से भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। डीसी कार्यालय रियासी कंट्रोल रूम नंबर भी यहां पर जारी किए गए हैं। तो ये वो नंबर हैं जिसके माध्यम से आप अपनों की जानकारी जुटा सकते हैं, क्योंकि बताया जा रहा है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो uttar pradesh से गए हुए थे और इनमें जो मृतकों की लिस्ट है उसमें नाम शामिल है कि ये लोग कुछ गाजियाबाद के बताए जा रहे हैं, कुछ नोएडा के बताए जा रहे थे। तो ऐसे में जो लोग हैं जो अपनों का इंतजार कर रहे हैं वो इन हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके वहां की स्थिति की सूचना ले सकते हैं। तो आज की ये बेहद अहम खबर है और दुखद खबर है, क्योंकि सुबह उठते ही सब सबसे पहले इसी खबर के बारे में सबको मालूम चला और जिसके बाद मायूसी जो है वो नए साल के पहले दिन लोगों में देखने के लिए मिली है, क्योंकि साल का पहला दिन और लोग चाहते थे कि वो साल की शुरुआत मां वैष्णो के दर्शन के साथ करें, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि वहां पर उनके साथ ये भीषण हादसा हो जाएगा। रात का वक्त था, दो बजकर पैंतीस मिनट हो रहे थे, तभी अचानक कुछ लोग आपस में कहासुनी करने लगे। कहासुनी के बाद भगदड़ मच गई। कुछ लोगों ने अपनी जान बचाने के लिए इन खंभों का सहारा लिया, कुछ लोग खंभों पर चढ़ते हुए नजर आए। इसके साथ ही जैसे ही खबर प्रशासन को पता चली, प्रशासन मौके पर पहुंचा है, भीड़ को तितर-बितर किया, जिसके बाद अब जाकर सुबह दोबारा से जो यात्रा है उसको चालू कर दिया गया है। लेकिन देश में दुख का माहौल है, आस्था से जुड़ा ये मुद्दा है। इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुआवजे की घोषणा कर दी है, दुखद बताया इस घटना को। इसके अलावा तमाम जो राजनेता हैं वो भी इस पूरी घटना पर दुख व्यक्त कर रहे हैं। तो वैष्णो देवी मंदिर परिसर में भगदड़ की तस्वीरें आप देख सकते हैं, किस तरह से लोगों ने अपनी जान बचाई है इन खंभों पर चढ़कर, आप अंदाजा लगा सकते हैं।
और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए मेरे सहयोगी पारुल त्यागी मेरे साथ लाइव जुड़ गई हैं। पारुल, वैष्णो देवी मंदिर परिसर आस्था का प्रतीक, लेकिन यहाँ पर जब लोग जा रहे थे कि साल की शुरुआत हम मां वैष्णो के दर्शन से करेंगे, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि इतना बड़ा हादसा उनके साथ हो जाएगा। बेहद दुखद है पारुल।
बिल्कुल काजोल, देखिए नए साल की शुरुआत हुई है आज और पूरे रात से ही हम 12 बजे से देख रहे थे कि पूरे देश भर में जश्न का माहौल है। तस्वीरें बहुत ज्यादा अच्छी आ रही थी, पहले से पाबंदी थी लेकिन उसके बावजूद भी पटाखे जलाए जा रहे थे, नए साल का स्वागत किया जा रहा था। लेकिन सुबह होते होते एक बेहद दुखद खबर आई कि वैष्णो देवी में इस तरह का हादसा हो गया कि वहां पर श्रद्धालुओं में भगदड़ मच गई। लेकिन काजोल, सबसे बड़ी बात यहाँ पर जो निकल कर सामने आ रही है वो अब तक कहीं ना कहीं ये है कि लापरवाही बहुत ज्यादा बरती गई है, क्योंकि देखिए पहले से ही पूरे देश भर में कोरोना को लेकर और नए साल को लेकर गाइडलाइंस जारी कर दी गई थी। पहले से ही कह दिया गया था कि धार्मिक स्थलों पर सीमित संख्या में लोग जाएंगे। दूसरी बात ये थी कि नए साल में जिस तरह से आपको बता दें कि नए साल में कहा जाता है कि वैष्णो देवी हो या तमाम धार्मिक स्थल हो, वहां पर लोग भारी संख्या में पहुंचते हैं। तो ऐसे में पहले से ही इंतजाम कहीं ना कहीं वैष्णो देवी और श्राइन बोर्ड की तरफ से कर लेने चाहिए थे। तो कहीं ना कहीं बड़ी चूक ये भी है, क्योंकि आ, कोई सिर्फ इस साल की बात नहीं है काजोल, आए साल हम देखते हैं, चाहे वो नवरात्रि हो या फिर नए साल हो या फिर दीपावली का त्यौहार हो, तमाम त्योहारों पर वैष्णो देवी में भारी संख्या में श्रद्धालु पहुंचते हैं।
जी।
लेकिन उसके बावजूद जब इस तरह की लापरवाही सामने आएगी कि वहां पर इंतजाम ही नहीं किए गए थे। और सबसे बड़ी लापरवाही की बात काजोल ये है कि लोगों को जो टिकट नीचे से दिए जाते हैं, कटरा से मिलते हैं, बिना टिकट के ही लोगों को ऊपर भेजा जा रहा था, यानी कि तैयारी नहीं थी।
हम्म। बिल्कुल पारुल, सबसे बड़ा सवाल यही है कि इतनी भारी संख्या में पहले तो परमिशन क्यों दी गई, और अगर दी गई तो वहां पर व्यवस्था क्यों नहीं की गई थी कि इतनी भारी भीड़ को आप कैसे वहां पर पूरी तरह से उसका आयोजन कर सकते हैं और संभाल सकते हैं। प्रशासन पर्याप्त मात्रा में, पर्याप्त संख्या में वहां पर क्यों मौजूद नहीं था? कुछ श्रद्धालुओं को भी पारुल सुना गया है, श्रद्धालु ये कह रहे हैं, जो चश्मदीद हैं, जो वहां पर पहुंचे, जिन्होंने किसी तरह से अपनी जान बचाई है, वो कह रहे हैं कि यहाँ पर ना तो एम्बुलेंस की कोई व्यवस्था थी, ना ही फर्स्ट एड कोई मौके पर था। आसपास जो लोग परिवार के थे उन्होंने ही अपने की जान बचाने की कोशिश की है।
बिल्कुल काजोल, सबसे बड़ी बात यही है कि वहां पर किसी तरह का कोई इंतजाम नहीं थे। लेकिन देखिए सबसे पहली बात काजोल आपको ये बता दूं कि जब भी वैष्णो देवी कोई भी श्रद्धालु जाता है या फिर चढ़ाई पैदल करते हैं या फिर हेलीकॉप्टर मार्ग से जाते हैं, तो कहीं ना कहीं देखिए रास्ते में बहुत सारे व्यवस्था दिखती है। छोटे छोटे वो भी मेडिकल के कैंप भी लगाए हुए होते हैं और एम्बुलेंस भी जगह जगह पर खड़ी होती है।
जी।
लेकिन जिस तरह से बातें निकलकर सामने आ रही है। जो वहां पर चश्मदीद मौजूद थे वो कह रहे थे ना तो एम्बुलेंस की व्यवस्था थी, ना वहां किसी और चीज की व्यवस्था थी, फर्स्ट एड की व्यवस्था थी। तो कहीं ना कहीं प्रशासन को भी ये उम्मीद नहीं थी कि इस तरह का कोई हादसा हो जाएगा और इतनी ज्यादा संख्या में लोग पहुंच जाएंगे कि उसको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात काजोल ये भी है कि अभी तक स्थिति कहीं ना कहीं साफ ये नहीं हो पाई है कि हादसा आखिर हुआ तो हुआ कैसे, क्योंकि देखिए दो तीन चीजें निकलकर सामने आ रही। कोई कह रहा है कि वहां पर भीड़ बहुत ज्यादा हो गई थी, बारह बजे हर किसी को दर्शन करने थे कि बारह बजेंगे, नए साल की शुरुआत हो गई तो माता के दर्शन के साथ वो करेंगे। लेकिन कुछ जानकारी ये भी मिल रही है कि कुछ लोगों में, कुछ युवकों में झड़प हो गई थी, ढलान का वो एरिया था जहां पर ये झड़प हुई, उसके बाद वहां पर भगदड़ जैसा माहौल बन गया। तो ऐसे में कहीं ना कहीं अभी दो चीजें निकल कर आ रही हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात काजोल ये है कि देखिए अब एलजी मनोज सिन्हा भी वहां पहुंचे, उन्होंने रात को ही एक सुबह जब ये हादसे की जानकारी हुई तो उन्होंने कह दिया था कि मैं खुद घटनास्थल पर जाऊंगा।
हम्म।
तमाम बड़े-बड़े नेता ट्वीट्स कर रहे हैं, दुख इस घटना पर जता रहे हैं और जांच की बात भी यहाँ कह दी गई है। लेकिन सबसे बड़ी बात काजोल ये है कि आ, आए दिन इस तरह के हादसे हो जाते हैं, लोगों की जान चली जाती है, क्या सिर्फ जांच से समाधान निकल पाएगा?
जांच के नाम पर पारुल सिर्फ पल्ला झाड़ लिया जाता है, सिर्फ अपनी जिम्मेदारियों से बचने की कोशिश जांच के हवाले से कह दी जाती है। देखिए पारुल, कुछ श्रद्धालुओं की अगर बात की जाए तो कुछ श्रद्धालु ये कह रहे हैं जो चश्मदीद वहां पर थे कि कुछ वीआईपी वहां पर पहुंच रहे थे, उनको दर्शन करने थे, इसी वजह से भीड़ को वहां पर हटाने की कोशिश की गई और इसी वजह से झड़प हुई, जिस वजह से वहां पर एकदम से भगदड़ मची और बारह लोग, पारुल बहुत बड़ा आंकड़ा ये आ, कहा जा सकता है क्योंकि बहुत सारे घायल हैं। अब स्थिति क्या है ये साफ नहीं हो पा रही है क्योंकि कुछ भी अब बोलने के लिए कोई तैयार नहीं है। लेकिन सवाल ये है कि 12 लोगों की जो जिंदगी चली गई है, आखिर उसका जिम्मेदार कौन है? क्योंकि एक दो दिन इस पूरे मामले को उठाया जाएगा, उसके बाद मामला पूरा ठंडे बस्ते में चला जाएगा। क्या जांच, क्या कमेटी, कुछ भी निकलकर सामने नहीं आएगा। देखिए 370 हटने के बाद जम्मू कश्मीर से बहुत ही बढ़ा चढ़ाकर यहाँ पर सरकार करती है, लेकिन उसी जम्मू कश्मीर में जब ऐसे हादसे होते हैं तब सरकार सामने क्यों नहीं आती है और क्यों सवाल नहीं पूछती अपने अधिकारियों से कि आखिर लाखों की संख्या में परमिशन किसने दी? जब हर जगह पर हर राज्य में ओमिक्रॉन के मामले बढ़ रहे हैं तो जम्मू कश्मीर में माता के दर्शन के लिए आखिर क्यों वहां पर धार्मिक स्थलों को खोला गया है जब हर जगह पर धार्मिक स्थल बंद हैं आम जनता के लिए, वो भी ऐसे दिन जब लाखों की संख्या में भीड़ निकलती है।
बिल्कुल काजोल, सवाल कहीं ना कहीं आपका एक बहुत सही है कि अब सरकार क्यों नहीं सामने आ रही है और क्यों जवाब नहीं दे रही है, ये कहीं ना कहीं देखने वाली बात होगी। क्योंकि देखिए जिस तरह से आपने भी कहा कि तीन सौ सत्तर हटने के बाद से सरकार लगातार अपनी पीठ थपथपा रही थी कि हमने बहुत अच्छी व्यवस्था वहां पर कर दी है, तीन सौ सत्तर जम्मू कश्मीर में हटा दिया गया, उसके बाद से कोई भी घटनाएं नहीं हो रही। लेकिन अब कहीं ना कहीं विपक्ष एक बार फिर से सरकार को इस मुद्दे को लेकर घेर सकता है, क्योंकि अब जवाब देना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है कि जब आपने पूरे देश में धार्मिक स्थलों पर रोक लगा दी।
हम्म।
और देखिए काजोल, ये सिर्फ इस साल की बात नहीं है, हर साल इसी तरह से लाखों की, हजारों की संख्या में श्रद्धालु नए साल पर पहुंचते हैं। जैसे मैंने पहले भी कहा कि नया साल हो गया, दीपावली हो गई, नवरात्र हो गए, हर साल इतनी ही संख्या में श्रद्धालु पहुंचते हैं, लेकिन क्यों व्यवस्था वहां पर नहीं की गई? और देखिए 12 लोगों की तो जान गई है, लेकिन कई लोग जो घायल हैं उनमें से बताया ये जा रहा है कि 4 लोगों को छुट्टी मिल गई है, लेकिन 10 लोग अभी भी ऐसे हैं जिनकी क्रिटिकल सिचुएशन है।
अब भी सीरियस हैं जी।
साथ ही जिनकी जान गई है उसमें से 2-3 लोग ऐसे हैं जिनकी अभी पहचान नहीं हुई है। और काजोल, जिन लोगों की जान गई है मैं आपको बता दूं, दिल्ली, हरियाणा, सहारनपुर, यानी कि दिल्ली एनसीआर के आसपास से इलाके के ही वो सभी लोग थे जिनकी जान गई है। साथ ही अभी वहां पर यात्रा तो शुरू कर दी गई है, स्थिति तो कंट्रोल में है, लेकिन कई सवाल काजोल अभी भी ऐसे हैं जिनके जवाब जानना बहुत जरूरी है। किस तरह से प्रशासन अब आगे आकर इस पूरी घटना पर कहेगा बात, वो कहीं ना कहीं देखने वाली बात होगी, क्योंकि ल...
बिल्कुल पारुल, और देखना ये भी है कि जैसे कि आपने भी बताया और कुछ श्रद्धालु भी बता रहे हैं कि एम्बुलेंस की व्यवस्था नहीं थी। देखिए, अगर बात की जाए कटरा की, जम्मू से कटरा काफी लंबा सफर है। इसके अलावा जब पहाड़ पर हम दर्शन करने के लिए माँ वैष्णो के जाते हैं तो वहां से नीचे आने में भी काफी समय लगता है, भले ही आप किसी भी माध्यम से, हाँ आप एयर एम्बुलेंस से जा रहे हैं तो बात अलग है, लेकिन सवाल ये है कि क्या एयर एम्बुलेंस की व्यवस्था वहां पर थी? इसके अलावा अगर व्यवस्था नहीं थी तो उसकी व्यवस्था कब होगी, और अगर वहां पर नॉर्मल एम्बुलेंस भी नहीं थी तो वो क्यों नहीं थी, और अगर थी तो काफी वक्त लगा होगा जिसकी वजह से कईयों ने बीच रास्ते में ही दम तोड़ दिया होगा।
बिल्कुल काजोल, स्थिति कुछ ऐसी ही वहां पर बनी थी कि क्योंकि भीड़ बहुत ज्यादा थी। देखिए एम्बुलेंस की अगर बात की जाए, कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि एम्बुलेंस वहां पर नहीं थी, कोई भी व्यवस्था प्रशासन की तरफ से वहां पर नहीं थी। लेकिन देखिए जो वीडियो सामने आई है, जो तस्वीरें निकलकर सामने आ रही है, उसमें दिख रहा है कि जब वैष्णो देवी भवन में हम एंट्री लेते हैं तो वहां से लेकर बहुत अंदर तक, गुफा तक जाने का बहुत लंबा रास्ता है, तो वहां तक भारी भीड़ हमें देखने के लिए मिल रही थी, तस्वीरें जो सामने आ रही। तो ऐसे में कहीं ना कहीं एक सिचुएशन ये भी बन सकती है, क्योंकि देखिए भवन में एंट्री होती है, एम्बुलेंस वहां पर नहीं होती, एम्बुलेंस उससे काफी पीछे होती है जहां से भवन की शुरुआत होती है या उससे भी पीछे। तो कहीं ना कहीं एक चीज ये भी है कि वहां तक एम्बुलेंस आने में भी समय लग गया होगा, क्योंकि बहुत ज्यादा संख्या में लोगों की भीड़ थी। तो ऐसे में ये चीज भी हो सकती है। और जिस तरह से देखिए आपने पहले एक सवाल किया था कि क्या कुछ वीआईपी लोगों की एंट्री के चक्कर में पूरा विवाद हुआ है, तो देखिए काजोल ऐसा हो सकता है, अभी हालांकि इस बारे में कोई जानकारी नहीं है, लेकिन अक्सर ऐसा होता है वैष्णो देवी के दरबार में कि जब हम देखते हैं कि कोई भी वीवीआईपी या फिर कोई भी बड़ा राजनेता या फिर कोई फिल्म स्टार वहां पर पहुंचता है तो अक्सर उनके दर्शन के लिए आम लोगों की एंट्री रोक दी जाती है।
हम्म।
और देखिए खुद सोच सकते हैं काजोल हम कि जो लोग बहुत मन बना के अपने घरों से निकले होंगे कि रात के जब 12 बजेंगे हम नए साल की शुरुआत माता के दर्शन के साथ करेंगे, लेकिन अगर वहां पर कोई वीवीआईपी पहुंच जाता है तो कहीं ना कहीं उनके मन में एक सवाल ये भी आया होगा कि आखिर हम इतनी चढ़ाई कर कर इतने मन से माँ के दर्शन करने के लिए आए थे और हमें सिर्फ इसलिए रोक दिया गया कि कोई वीआईपी आया है।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं ये भी एक बड़ी चीज निकल कर सामने आ सकती है कि किसके चक्कर में ये पूरा हादसा हुआ, क्योंकि अभी भी कहीं ना कहीं स्थिति साफ नहीं है।
बिल्कुल।
खुलकर ना तो प्रशासन की तरफ से कोई बयान दिया जा रहा है, ना ही अभी सरकार की तरफ से इसको लेकर कुछ कहा गया है।
देखिए पारुल, कमेटी बना दी गई है, अब कमेटी के बाद क्या कुछ खुलासे होते हैं देखना होगा, लेकिन सवाल बस वही है कि आखिर इतनी बड़ी संख्या में वहां पर श्रद्धालु कैसे पहुंच गए, क्यों वहां पर ओमिक्रॉन या कोरोना की वजह से वहां पर लोगों को नहीं रोका गया, टिकट क्यों दिए गए, और जैसे कि आपने पहले बताया कि कुछ लोग तो बिना टिकट के ही ऊपर चले गए थे।
जी।
इसके अलावा देखिए आरटीपीसीआर बहुत ज़रूरी है और अगर आपका वैक्सीनेशन पूरी तरह से कंप्लीट है तो ही आप यात्रा कर सकते हैं। ऐसे में बहुत सारे सवाल हैं पारुल जो सामने हैं, लेकिन जवाब मिलना उसका बहुत मुश्किल होता हुआ नजर आ रहा है। ये दुर्घटना बेहद गंभीर है, दुखद है, हर किसी को दुख है, चाहे मैं हूं, चाहे आप हो, चाहे देश की आम जनता हो, हर किसी को दुख है। लेकिन सवाल फिर वही है पारुल कि आखिर कुछ लोगों की वजह से जो आम जनता इतने मन के साथ, इतनी श्रद्धा के साथ दर्शन करने के लिए पहुंचती है, उनके साथ ये दुर्व्यवहार क्यों होता है? अगर ऐसा हुआ है तो ये बेहद गलत है, इसको लेकर भी जांच होनी चाहिए। और पारुल, फिलहाल आपका बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी हमें पहुंचाने के लिए और धन्यवाद आपका जो आपने इतने अच्छे से तमाम चीजें बताई हैं।
जी।
तो जम्मू कश्मीर, खासकर कि जम्मू में मां वैष्णो देवी के दर्शन करने के लिए लाखों की संख्या में भीड़ पहुंची थी, जहां पर रात के समय, यही कहें कि अर्ली मॉर्निंग ये घटना हो गई और सुबह-सुबह देश भर में खबर फैल गई कि मां वैष्णो देवी के दर्शन करने गई भीड़ में भगदड़ मच गई और तेरह लोगों की जान चली गई है।